हंजी बच्चों लगे हुए हैं CBSC 2024 कोशिश रहेगी कि जून तक आपां तीन यूनिट के कोश्चन आमसर कर लें कम से कम मैंनेटिजम वाले चेप्टर तक तो कोश्चन है एक 10 सेंटिमेटर लोंग वायर लाइज लोंग वाई एक्सिस और इसमें से करंट गुजर रहा है और करंट की डिरेक्शन भी वाई डिरेक्शन के लोंग है पहले बच्चों स्टेटमेंट आमसे पढ़े तब जाके कोश्चन असान लगने लग जाएगा तो वायर एल लेंथ की वाई एक्सिस के लोंग पढ़े है तो यह वाई एक्सिस के लोंग आपने एक वायर लग लगते हैं और करंट की डिरेक्शन पोस्टिव वाई एक्सिस के लोंग है इसकी लेंथ है 10 सेंटीमेटर अलोंग वाई एक्सिस इसकी लेंथ जो है 10 सेंटीमेटर है और करंट वाई एक्सिस के लोंग मेगनेटिक फिल्ड की डिरेक्शन दे रखी है, फोर्स पता लगाएं इस पर कितना लग रहा है, वैसे एक चार्ज पार्टिकल पर फोर्स क्यों भी साइन थीटा, और L लेंथ की रोड पर जो फोर्स लगता है, वो लगता है, I L क्रोस बी, I L B साइन थीटा, तो यहाँ पर हमारे पास क्रेंट है, लेंथ है, मेगनेटिक फिल्ड दे रखा है, कुछ नहीं करना, क्रोस प्रोडक्ट करने है, I L और B की, तो I क्रेंट और लेंथ मिल करके एक वेक्टर क्वांटिटी बनते हैं, क्रेंट स्केलर क्वांटिटी है, बट I L क्रेंट तो I, J, K और पहले आएगा I L, I क्रेंट है, वो कॉमन ले लेंगे, आपा बाज में चाहिए मल्टिप्लाई कर दो पहले, I और L की, 10 सेंटिमेटर और 1 एंपियर की, 10 सेंटिमेटर को मीटर में भी खिनवाट करना पड़ेगा, तो यह बन जाएगा, 0.1, और इसकी डिरेक् कि हमारा करन्ट, element I L, Y-axis के लोंग था, और मेगनेटिक फिल्ड, J और K, दो कॉम्पोनेंट दे रखें, तो मेगनेटिक फिल्ड का X कॉम्पोनेंट 0 है, J कॉम्पोनेंट 5 मिल्ली टेसला है, मिल्ली 10 के पौर माइनस 3 का द्यान दखना पड़ेगा, वाइल दिविंग कैलक माइनस 8 मिल्ली टेसला, तो बच्चो मैंने कई बार कहा है कि प्लस वन के कंसेप्ट, डॉट प्रड़क्ट, टॉस प्रड़क्ट, इंटिग्रेशन बहुत यूज होते हैं, CBSC के physics के paper में, तो क्रोस प्रड़क्ट करनी आती, आई छोड़ दो, इन दुन आई लिखेंगे, जीरो एंटू जीरो, प्लस के, जीरो फिर इसके साथ, जीरो, जीरो माइनस जीरो, तो सिरफ हमारे पास आई कॉंपोनेंट रह गया, माइनस 0.8 मिल्ली था, इसलिए यहाँ पे 10 की पाउर माइनस 3 वापिस लगाना थोड़ा द्यान दखना है, हमको मिल्ली न्यूटन में आ आएगा ना, आई, तो यह आँसर आगया, माइनस 0.8 मिल्ली न्यूटन अलोंग आई एक्सिस, आई एक्सिस के लोंग आँसर आना, यह आई कॉंपोनेंट का बचे रहना, हमारे चारों आँसर में डिरेक्शन आई ही दे रखी है, तो हमारा आई ठीक है, माइनस में आया है तो अपना option पढ़ा है, बी माइनस 0.8 मिल्ली न्यूटन क्योंकि यहाँ पे अपने पास यह माइनस 8 था, इसलिए यह माइनस में आया है, 0.1 की माइनस 8 से multiply, माइनस 0.8, तो बचो, मैं फिर कहूंगा दो बातें, question की statement ध्यान से पढ़ें, और plus 1 के concept आ जाते हैं, उनकी help से question एक एक number वाले hope आते हैं, thank you बच्चो, channel subscribe कर,